हरिओम। ज्ञानदायिनी माँ शारदा के चरणों में नमन। आदरणीय समूह सिंह जी और अन्य सभी शिक्षाविद, शिक्षा प्रेमी भाइयों बहनों, आज जिस विषय पर हम लोग विचार विमर्श करने वाले हैं, वो विषय आप सभी शिक्षा क्षेत्र में काम करने वाले कार्यकर्ता होने के नाते से आप सबके लिए पर्याप्त अनुभवजन्य ऐसा विषय रहा है। कोई नई बात मैं आपसे शेयर करने के लिए नहीं बैठा, परंतु शिक्षा के क्षेत्र का कार्यकर्ता होने के नाते से पिछले लंबे समय से शिक्षा के क्षेत्र में विद्या भारती अखिल भारतीय शिक्षा संस्थान नाम का एक संगठन काम कर रहा है और मैं उस संगठन का कार्यकर्ता हूँ। उन्नीस सौ बावन में एक छोटे से प्रयोग के नाते से शिक्षा के क्षेत्र में कार्य प्रारंभ किया और आज अड़सठ साल बीतते बीतते विद्या भारती के कार्यकर्ता के नाते से जो शिक्षा के बारे में थोड़ा बहुत अनुभव प्राप्त किया है, वैसी कुछ बातें आपके साथ इस सत्र में हम शेयर करेंगे। ऐसा कहा जाता है कि किसी भी देश की शक्ति के बारे में अगर आकलन करना हो तो कुछ जो प्रमुख बिंदु रहते हैं विचार करने वाले, उसमें पहला बिंदु रहता है भूभाग। वो देश कितने लंबे चौड़े क्षेत्रफल के भूभाग को अपने अंदर समेटे हुए है, ये उसकी शक्ति का पहला आकलन रहता है। दूसरा आकलन का बिंदु रहता है उस देश के अंदर प्राकृतिक संसाधन कितने हैं, प्रकृति ने किस प्रकार की संसाधनों को उपलब्ध करवाया है। तीसरा बिंदु रहता है उस भूभाग में रहने वाला जो समाज है वो किस प्रकार का है, किस प्रकार के योद्धा, किस प्रकार के चिंतक, कैसे शिक्षाविद, किस प्रकार के अध्यापक, कुल मिलाकर के हर दृष्टिकोण से वो समाज कितना सशक्त है, ये आकलन का तीसरा बिंदु रहता है। चौथा बिंदु रहता है उस देश में जो शिक्षा व्यवस्था है जिसके आधार पर समाज का निर्माण होता है, वो शिक्षा व्यवस्था की दिशा कैसी है। और पांचवा और सबसे महत्वपूर्ण बिंदु बिंदु रहता है इन सभी प्रकार की व्यवस्थाओं को संचालन करने वाला जो शिक्षक वर्ग है वो किस प्रकार का है। हम अपने देश के बारे में भी जब विचार करते हैं तो ध्यान में आता है कि हमारे देश का भूभाग अटक से कटक तक, कश्मीर से कन्याकुमारी तक, कांधार से लेकर के और पूर्वोत्तर तक, ब्रह्मदेश तक, एक विशाल भूभाग के स्वामी हम आर्यावर्त भारतवर्ष के लोग रहे हैं।
प्राकृतिक संसाधन भी हमारे देश में पर्याप्त मात्रा में प्रकृति ने प्रदत्त करवाया है। सभी ऋतुएं, सभी प्रकार के खनिज पदार्थ और हमारा ही देश ये इस प्रकार की विशेषताओं को प्राप्त करने वाला देश है, जहां एक ही समय में प्लस फिफ्टी फाइव, फिफ्टी से लेकर के और माइनस फोर्टी डिग्री तक, यानी 90 डिग्री टेम्परेचर का जो फ्लक्चुएशन रहता है, रेगिस्तान के मरुस्थल में 48, 49, 50 डिग्री तक टेम्परेचर जाता है और जो हिमालय की उपत्यकाएं हैं उसमें minus thirty, minus thirty five, minus forty degree तक टेम्परेचर जाता है। अर्थात सभी प्रकार की विशेषताएं हमारे देश को उपलब्ध हुई। हमारे देश के लोगों के बारे में अगर विचार करेंगे तो एक से एक योद्धाओं का वर्णन आता है, देश प्रेमियों का, देशभक्तों का वर्णन आता है, बड़े-बड़े शिक्षाविदों का वर्णन आता है, शिक्षा पद्धति का, व्यवस्थाओं का वर्णन आता है। अर्थात इस सामान्य जन साधारण की दृष्टि से भी हमारा देश सशक्त रहा है। इतनी सब चीजें पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध होने के बावजूद भी एक चिंता करने का जो विषय हमारे सामने आज खड़ा हुआ है कि इतना सब कुछ होने के बावजूद भी एक नवी शताब्दी से जिन आक्रमण के क्रम हमारे देश पर प्रारंभ हुए और अभी 20वीं शताब्दी के मध्य तक एक लगभग 1100-1200 वर्षों तक हमारे देश को भिन्न-भिन्न प्रकार की आपत्तियों के साथ, भिन्न-भिन्न प्रकार की बर्बर जातियों के साथ, डच है, पुर्तगाल है, हूण है, शक है, यवन है, मुगल है, तुर्क है और अंग्रेज, ऐसे भिन्न-भिन्न प्रकार की जनजातियों का, भिन्न-भिन्न प्रकार के लोगों का आक्रमण ये सहने के लिए बाध्य होना पड़ा। परंतु उस संघर्ष के कालखंड में भी हमारे देश ने सभी प्रकार की चुनौतियों को स्वीकार किया। कई बार लोग कहते हैं कि हम इतने वर्ष गुलाम रहे। मेरी व्यक्तिगत मान्यता है कि हम गुलाम नहीं, हम संघर्षशील रहे। कहीं ना कहीं देश के किसी न किसी कोने में, हमारे किसी न किसी नेतृत्व में हमने बराबर संघर्ष किया है और उस संघर्ष में कभी सफलता प्राप्त हुई, कभी विफलता प्राप्त हुई, परंतु सभी प्रकार से संघर्ष करते रहे। 1947 में उस संघर्षों के परिणाम स्वरूप हमें जिसे हम आज़ादी कहते हैं, स्वतंत्रता कहते हैं, वो हमें प्राप्त हुई। परंतु इस 1100 वर्षों के कालखंड के निरंतर संघर्ष के कारण जो मूल बात थी हमारे यहाँ की शिक्षा व्यवस्था, वो किसी न किसी रूप से प्रभावित होती चली गई। हम निरंतरता में जितनी मात्रा में शिक्षा के बारे में जिस प्रकार का चिंतन करने की आवश्यकता चाहिए थी, वो इन संघर्ष के कारण से वो विश्वविद्यालयों के नालंदा, तक्षशिला, विक्रमशिला ऐसे विद्यालयों के विश्वविद्यालयों के नाम भी आते हैं। व्यक्तियों के आधार पर, आचार्यों के आधार पर चलने वाली जो पाठ्य परंपराएँ रही हैं उनके नाम भी आते हैं। परंतु ये सभी प्रकार की व्यवस्थाएँ निरंतर जारी नहीं रह सकी, क्योंकि एक लंबा कालखंड हमें संघर्ष में बिताना पड़ा। आज जब 20वीं शताब्दी के बाद इस 21वीं शताब्दी के प्रारंभिक समय में 20 साल बीतते बीतते जब हम विचार करते हैं अपने देश की शिक्षा के बारे में, तो ध्यान में रह आना चाहिए कि आज के समाज की स्थितियां, समाज की व्यवस्थाएं, समाज की आवश्यकताएं, ये उस पौराणिक काल में बहुत अच्छी होने के बावजूद भी आज बड़ी मात्रा में परिवर्तित हो गई हैं। उस परिवर्तन के क्रम में शिक्षा के क्षेत्र में काम करने वाले हम जो शिक्षक वृंद हैं, हमारी भूमिकाएं स्वाभाविक रूप से एक नए स्तर पर, नई प्रकार की चुनौतियों में, नए प्रकार के परिवेश में कहीं ना कहीं हमें इस परिवर्तित और संवर्धित परिवर्धित आधार पर उस भूमिका को स्वीकार करना पड़ेगा। थोड़ा सा इसको स्पष्ट करने के प्रयास से मैं कुछ एक दो उदाहरण जोड़ना चाहता हूं। एक समय में शिक्षा उपलब्ध करवाना ये केवल पाठशाला का क्रम नहीं था। तो हमारे यहाँ ये मान्यता है, और मैं तो मूलतः विज्ञान का विद्यार्थी हूं, तो वैज्ञानिक पद्धति से भी ये विश्लेषणात्मक आधार पर, रिसर्च के ओरिएंटेशन के आधार पर यह सत्य सिद्ध हो चुका है कि शिक्षा तो माता के गर्भ से ही प्रारंभ हो जाती है। माँ के गर्भ के शिक्षा प्राप्त करने वालों का अभिमन्यु से लेकर के कितने ही उदाहरण अष्टावक्र तक ऐसे पौराणिक समय में हमें, हमें उदाहरण मिलते हैं। आज के समय में भी एक बहुत अच्छी एक रिसर्च रिपोर्ट में पढ़ रहा था, जापान के कुछ वैज्ञानिकों ने इस भारतीय पद्धति का एक शोध किया। उस शोध के आधार पर एक मां के गर्भ में जो शिशु था, छठे महीने के अंदर उस शिशु के सामने कुछ भिन्न भिन्न प्रकार के ऐसे वाद्य यंत्रों का एक ध्वनि, ये तरंगें, ये उसके सामने प्रदर्शित की गई। और जब जो जिसको सोनोग्राफी सिस्टम कहते हैं मेडिकल साइंस में, उस सोनोग्राफी के आधार पर जब उस शिशु के यानी मां के गर्भ के अंदर शिशु शिशु की एक्टिविटी को जब ऑब्जर्व किया गया, उसकी क्रियाशीलता का जब विश्लेषण किया गया तो ध्यान में आया कि तबले की थाप के आधार पर या उस घुंघरू की आवाज के आधार पर अंदर, गर्भ के अंदर वो जो बच्चा है वो उस प्रकार से प्रतिसाद दे रहा है, प्रतिक्रिया कर रहा है। और जैसी ध्वनि जो उसको पसंद आती है उसके अनुसार उसके फेस की जो स्माइलिंग है या जो ध्वनि तीव्रता वाली है, कर्कश वाली है, तो उसके चेहरे पर शिकन आती है, वो एक पीड़ा की अनुभूति होती है। तो ये सभी बातें ये सिद्ध करती हैं कि शिक्षा व्यवस्था तो माता के गर्भ से प्रारंभ हो जाती है। माता के गर्भ से जन्म, माता के गर्भ से जन्म लेने के बाद हम बराबर ये कहते चले आए हैं कि पहली गुरु माँ होती है। हमें इसको थोड़ा सा और व्यवहारिक दृष्टि से भी समझने की आवश्यकता जो हमारे प्रतिदिन अनुभव में आती है वो ध्यान में आती है। एक तीन महीने का, चार महीने का, छह महीने का बालक बालिका, उसके हाथ में अगर आपने कोई भी वस्तु दी तो वो तुरंत उस वस्तु को ये खाद्य है कि अखाद्य है, भक्षण के योग्य है कि भक्षण के योग्य नहीं है, इस बात की विवेचना न करते हुए उस वस्तु को मुंह में डालता है। आपने ऐसे कोई पेन उसके हाथ में दिया तो वो तुरंत उसको मुंह में डालने का प्रयास करता है, खाने का प्रयास करता है, क्योंकि उस समय तक उसकी व्यवस्था की, शिक्षा की जो दिशा है वो केवल उदर पूर्ति तक सीमित है। धीरे धीरे माँ उसको परिचित कराती है परिवार से, ये तेरे पिता हैं, ये तेरे भाई हैं, ये बहन है, ये दादा हैं, दादी हैं, चाचा चाची, ताऊ ताई, यानी पारिवारिक परिवेश से परिचित कराती है। और उसके हाथ में दी हुई वस्तु को इन बाकियों के साथ भी तुम शेयर करो, इन सबके साथ में परस्पर तुम्हारा संबंध है, एक आत्मीयता का संबंध है, दायित्व का संबंध है, परस्पर इस प्रकार का एक संबंध है। उस संबंधों की जागृति यानी उसके उस अनकॉन्शियस माइंड में, उस अवचेतन मस्तिष्क में इस प्रकार के विषयों का संप्रेषण करती है, तो उस संप्रेषणात्मक पद्धति के आधार पर उसकी शिक्षा का पहला जो पाठ है ये प्रारंभ होता है। आगे चल करके धीरे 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 जब वो दो वर्ष का, ढाई वर्ष का, तीन वर्ष का बालक बालिका होता है, तो आसपास के परिवार के आसपास रहने वाला जो समाज है उससे उसका परिचय आता है। यानी व्यष्टि से समष्टि की दिशा में आगे बढ़ने की प्रक्रिया प्रारंभ होती है। धीरे धीरे पांच वर्ष, चार वर्ष का होते होते पाठशाला की तरफ जाने का, स्कूल में जाने का एक विषय प्रारंभ होता है। उस स्कूल में जाते समय, स्कूल के परिवेश में जाने के बाद उसके साथ पढ़ने वाले जो सहपाठी भैया बहन रहते हैं, सहपाठी जो विद्यार्थी रहते हैं, उन विद्यार्थियों के साथ उसका संबंध आता है, शिक्षक शिक्षिका के साथ संबंध आता है।
और वो भिन्न भिन्न प्रकार की यानी व्यष्टि से समष्टि और समष्टि से फिर वो सृष्टि की तरफ उन्मुख होता है। यानी शिक्षा की जो निरंतरता है, मां के गर्भ से जो शिक्षा का पहला पाठ प्रारंभ हुआ, वो व्यष्टि से समष्टि, समष्टि से सृष्टि और सृष्टि से परमेष्टि की तरफ उसे अग्रसर करता है। अब विचार करने का विषय यह है कि ये जो शिक्षा की कंटिन्यूटी है, ये जो निरंतरता है, जिसके आधार पर विद्यार्थी केवल विषय का ज्ञान नहीं करता, किसी एक विषय विशेष के बारे में, कि कोई साइंस पढ़ रहा है कि ज्योग्राफी पढ़ रहा है कि इतिहास पढ़ रहा है या भाषा पढ़ रहा है, वो केवल विषय का अध्ययन मात्र नहीं करता, तो वो उन सभी परिवेशों के आधार पर उसके आसपास रहने वाला जो समाज है, उसके आसपास की जो प्रकृति है, उसके आसपास का जो सभी प्रकार का परिवेश है, उन सभी में से कुछ न कुछ ग्रहण करता है। और धीरे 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 उसकी बुद्धि की जो परिपक्वता है, उसके भावनाओं का जो विकास है, उसके अवचेतन मस्तिष्क में पड़ने वाले ये जो संस्कार हैं, इन सभी का जो समुच्चय है, इन सभी के समुच्चय के आधार पर एक व्यक्तित्व का विकास होता है। यानी कंप्लीट पर्सनैलिटी डेवलपमेंट की जब हम बात करते हैं, शिक्षा का जो मूल उद्देश्य रहता है एक संपूर्ण सर्वांगीण विकास, एक संपूर्ण व्यक्तित्व की पहचान करवाना, संपूर्ण व्यक्तित्व की रचना करना। ये जो व्यक्तित्व की रचना है, इसमें ये सभी प्रकार के पहलू ये समाहित होते हैं। हमारे यहाँ पौराणिक समय से ही पंचकोशात्मक विकास की चर्चा आई है। अन्नमय कोश से लेकर के आनंदमय कोश तक सभी पांचों कोशों का विकास कर्मानुगत पद्धति से ये होता रहा है। कालांतर में इसको अलग पद्धति से विश्लेषण किया गया तो हमने इसको शरीर, मन, प्राण, बुद्धि और आत्मा, इन पांचों तत्वों के आधार पर विकास होता है। गोस्वामी तुलसीदास जी ने जो कहा है, जिस पंच महाभूत का परिचय कराया है, इस संपूर्ण सृष्टि की रचना में जिनका मूल घटक रहता है, क्षितिजल पावक गगन समीरा, उन पांचों महाभूतों के आधार पर व्यक्तित्व की रचना, उन पांचों महाभूतों यानी शरीर का है, मन का है, प्राण का है, बुद्धि का है और आत्मा का है। इन पांचों के परिवेश में पांचों महाभूतों के साथ उसका कॉम्बिनेशन बनाते हुए एक व्यक्तित्व का विकास होता है। ये शिक्षा की दृष्टि इसके आधार पर बनती है। अब विचार करने का विषय, जब हम आज के समय में, आज के परिवेश में विचार करेंगे तो हमारे सामने एक अलग प्रकार की परिस्थिति निर्माण हो गई है।
आज जिस प्रकार के समाज की रचना बनी है, इस समाज रचना में एक न्यूक्लियर फैमिली जिसको हम कहेंगे, यानी कहीं ना कहीं माता और पिता दोनों किसी न किसी प्रकार के व्यक्तिगत जीवन के, सामाजिक जीवन के कामों में लगे हुए हैं। उस बालक बालिका के गर्भ के समय से लेकर के जिस प्रकार के संस्कार और शिक्षा का जो प्रथम अध्याय जो प्रारंभ से ही जिस तरह से चाहिए था, उसका धीरे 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 इस न्यूक्लियर फैमिली के आधार पर कहीं ना कहीं एक न्यूनता का अनुभव ये आता चला गया। और ये दायित्व प्रकारांतर से, यानी जो दायित्व परिवार के पास रहता था, माता के पास रहता था, उस ज्वाइंट फैमिली के अंदर दादा, चाचा, ताऊ, ताई, ये जो परिवार के जो बड़े हैं, जो भिन्न भिन्न प्रकार की कथाओं के माध्यम से संस्कार और उस व्यक्तित्व के विकास में इनपुट देने का काम करते थे, वो धीरे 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 एक अलग प्रकार के समाज की रचना बनने के कारण से कहीं ना कहीं उसमें न्यूनता आती चली गई। आज आज एक अलग चैलेंज है हमारे सामने। हम जो शिक्षा के क्षेत्र में काम करने वाले सभी शिक्षक हैं, हमारे सामने एक बड़ी चुनौती है कि इस परिवेश में हमें मां की भूमिका भी निभानी पड़ती है, हमें पिता की भूमिका भी निभानी पड़ती है, हमें भाई बहन की भूमिका भी निभानी पड़ती है और हमें एक शिक्षक की भूमिका में तो हम हैं ही। तो ये जो सभी प्रकार की भूमिकाएं जो परिवार के परिवेश में प्राप्त होती थी, आज उन सभी प्रकार की भूमिकाओं का निर्वहन कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में शिक्षक के दायित्व के साथ जुड़ गया है। ऐसी स्थिति में शिक्षक की संपूर्ण परिकल्पना, जब हम कहते हैं कि सशक्त समाज का निर्माण का मूलाधार शिक्षक है, तो स्वाभाविक बात है केवल वो विषय ज्ञान करवाए इतना पर्याप्त उससे अपेक्षित नहीं है। विषय की जानकारी दे देना, कुछ टेक्स्ट बुक्स पढ़ा देना इतना मात्र पर्याप्त नहीं है। आज की समाज की रचना में शिक्षक के दायित्व के अंदर एक गुरुतर वृद्धि का परिवेश बन गया है। शिक्षक को सभी प्रकार की भूमिकाओं का निर्वहन करना पड़ता है। कभी हम जब एक समग्रता में शिक्षा का विकास विचार करते हैं तो ध्यान में आता है कि कहीं ना कहीं पाठ्यचर्या है, पाठ्यक्रम है, पाठ्य पद्धति है और पाठ्य पुस्तक है, कैरिकुलम है, सिलेबस है, पेडोलॉजी है और उसके साथ जुड़ा हुआ टेक्स्ट बुक्स है। इसी चीज को लेकर के हम क्लास टीचिंग करवाने का एक मॉडल लेसन प्लान के आधार पर एक अच्छी पद्धति से हम शिक्षण करवाएं, इतना ही मात्र हमें ध्यान में आता था। परंतु आज के समय में मित्रों, इस भूमिका के अंदर एक बहुत बड़ा इनपुट डालने की आवश्यकता पड़ेगी।
यूनेस्को की एक रिपोर्ट है जिसके बारे में बड़ी चर्चा होती है, learning to know, learning to do, learning to be and learning to live together. यानी जानना, ये जो पहली बात रहती है, जानना यानी क्या, केवल विषय जानना इतना नहीं है, उस जानने, लर्निंग टू नो वाला जो पक्ष है, उस जानने वाले विषय में वो समाज के बारे में जाने, वो यानी विषय से प्रारंभ करता हुआ वो परिवेश के बारे में जाने, वो समाज के बारे में जाने, वो विद्यार्थी संपूर्ण सृष्टि के बारे में जाने, समाज के और मेरा संबंध क्या है, व्यष्टि और समष्टि का संबंध क्या है, समष्टि और परमेष्टि का संबंध क्या है, परमेष्टि और सृष्टि का संबंध क्या है, कुल मिलाकर के इन सभी प्रकार के संबंधों के साथ में मेरा उत्तरदायित्व तो क्या बनता है, इन सभी प्रकार की बातों के बारे में वो जितना स्पष्ट हो सकेगा वो उसी प्रकार से उसी दिशा में उसके व्यक्ति जीवन का विकास होगा। कुछ छोटे-छोटे उदाहरण देता हूं तो बात और जरा स्पष्ट होगी। आज बहुत प्रकार की चर्चाएं वर्तमान परिवेश के आधार पर हो रही हैं। इस कोविड 19 को लेकर के जब से ये पिछले नवंबर दिसंबर से ये विषय प्रारंभ हुआ और इस पाँच छह महीने के कार्यकाल के अंदर बीतते बीतते ध्यान में आया कि बहुत सी बातें जो कभी हमारे यहाँ सामाजिक परिवेश में हम केवल परंपराओं के कारण से पालन करते थे, शाकाहारी भोजन का विषय होगा, प्राणायाम का विषय होगा, योग करने का विषय होगा, जी, जी, जो हमारी जो जीवनचर्या रहती थी, वे ऑफ लाइफ जिसको कहते हैं, ये जो हमारी दिनचर्या रहती थी, ये सभी चीजें हमने धीरे धीरे आधुनिकीकरण की अंधी दौड़ के कारण हमने छोड़ दी। आज पूरा विश्व इन सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान फिर से उस भारतीय परंपराओं में ही है, इसको स्वीकार कर रहा है, उसका पालन करने का प्रयास कर रहा है। वो केवल नमस्ते का संबोधन करना, सेकंड नहीं करना, ये बहुत छोटी बात है, लेकिन इस छोटी सी बात से प्रारंभ करते करते जीवन की समग्रता के जो सभी सांगोपांग हैं, उन सभी अंग उपांगों के साथ जुड़ा हुआ जो हमारे यहाँ के अंदर, जो मैंने प्रारंभ में कहा कि जो हमारा समष्टि के साथ में, सृष्टि के साथ में संबंधों की जो रचना बनाई जाती थी, आज पर्यावरण के प्रदूषित हो रहा है, इसकी चर्चाएं आती हैं, नदियां प्रदूषित हो रही हैं, इसकी चर्चा आती है, कहीं ओजोन की परत में छेद हो गया है, अल्ट्रावायलेट रेज, ये धीरे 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 सृष्टि के अंदर एक अलग प्रकार का ये जो पराबैंगनी किरणें जिनको हम कहते हैं, उनके कारण से इस सृष्टि के अंदर कहीं ना कहीं उस अल्ट्रावायलेट रेज के आधार पर एक त्वचा कैंसर जिसको कहा जाता है, ये निर्माण होने की संभावना, यानी भिन्न भिन्न प्रकार के जो चैलेंजेज हैं, उनका समाधान कहाँ है? वो समाधान हमारी संस्कृति में था। हमारे दैनंदिन के जीवन के अंदर उन सब चीजों को हमारा शिक्षक उस अनुभूति में करवाता था। हमारे यहाँ घर में रहने वाली दादी को, नानी को, चाची ताई को नहीं मालूम था कि पीपल के वृक्ष ये सर्वाधिक प्राणवायु यानी ऑक्सीजन उत्सर्जित करने वाला पौधा है, परंतु उनके जीवन की रचना में उत्सवों के माध्यम से उस पीपल के प्रति श्रद्धा और उस पीपल को नहीं काटना, उस पीपल को अलग पद्धति से बढ़ाते रहना, यानी कोई अगर हमारे परिवार के आसपास में कहीं भी, घर के आसपास में कहीं पीपल है तो कहीं उसको काटना नहीं, ये दोष है। ये भले ही ये पाप के और पुण्य की परिभाषा में हमने जोड़ दिया होगा, परंतु अगर उसको साइंटिफिक पद्धति से विचार करेंगे तो ये सभी बातें उस शिक्षा के माध्यम से हमारे जीवन रचना के एक अंग बने हुए थे। आज के शिक्षक को केवल विषय ज्ञान नहीं तो इन समग्रता की बातों की चिंता करने की आवश्यकता फिर से पड़ रही है, ये बात ध्यान में आती है। बीच के कालखंड में भिन्न भिन्न कारणों से शायद हमने उसके उस व्यतिक्रम को हम मैंने, मैंने जैसा प्रारंभ में कहा कि लंबे समय तक हजार ग्यारह सौ वर्षों तक संघर्षशील रहने के कारण हमारे समाज से इस विषयों का ज्ञानात्मक पक्ष जो है वो ओझल हो गया। परंतु आज की स्थिति के अंदर आज हम जो शिक्षा के क्षेत्र में काम करने वाले कार्यकर्ता हैं, हमको फिर से इस दायित्व का निर्वहन करना पड़ेगा और उन सब चीजों को अपने ये जो विद्यार्थी वर्ग जो हमारे साथ रहता है उसको ठीक पद्धति से उसकी वैल्यूज को, उसके जीवन रचना को उसी पद्धति से इनपुट्स देने की आवश्यकता रहेगी। एक विषय और ध्यान में आता है, शिक्षक के नाते से जब हम एक समग्रता का विचार करेंगे तो ध्यान में क्या आएगा कि प्रारंभ में हमारा शिक्षक के नाते जब भूमिका प्रारंभ होती है तो कहीं ना कहीं वो भूमिका केवल विषय तक सीमित रहती है। मैं विज्ञान का शिक्षक हूं, मैं भाषा का शिक्षक हूं, मैं समाजशास्त्र का शिक्षक हूं या इतिहास भूगोल का शिक्षक हूं, यहीं तक शायद हमारी भूमिकाएं प्रारंभ में आती होंगी, लेकिन इतना पर्याप्त नहीं है मित्रों। आज की स्थिति में हम जिस प्रकार के समाज के अंदर जी रहे हैं, जिस प्रकार की चुनौतियों को हम फेस कर रहे हैं, उसमें केवल विषय शिक्षक होना यह पर्याप्त नहीं है। इसके आगे के जो दो चरण और हैं, विषय शिक्षक से विद्यार्थी शिक्षक और विद्यार्थी शिक्षक से समाज शिक्षक, इन दोनों चरणों को भी हमें स्वीकार करना ही पड़ेगा, तभी हम उस सशक्त समाज के निर्माण की भूमिका का निर्वहन कर सकते हैं। कहीं ना कहीं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज के आधार पर, अपनी जिम्मेदारियों के आधार पर, अपने दायित्व के आधार पर केवल विषय शिक्षक नहीं तो विषय शिक्षक से आगे चल करके विद्यार्थी का शिक्षक, यानी विद्यार्थी के और शिक्षक के बीच के जो संबंध है, एक छोटा सा उदाहरण देता हूं मैं। मैं विद्या भारती नामक जिस संगठन के प्रतिनिधि के नाते से काम करता हूं, अभी कुछ दिन पहले ही प्रवास के बीच में एक सात आठ महीने पहले का अक्टूबर नवंबर का एक उदाहरण मेरे सामने है। प्रवास के क्रम में मैं एक अपने कार्यकर्ता हैं पुराने, संघ के कार्यकर्ता भी हैं, संघ के स्वयंसेवक भी हैं, मैं उनके घर पर गया हुआ था। उन्होंने एक बात बताई, वो स्वयं एक विश्वविद्यालय के अंदर गणित के प्रोफेसर हैं, मेरे मित्र हैं, लंबे समय से सामाजिक क्षेत्र में काम करते हुए एक लंबे समय तक का उनके साथ में मित्रता का यह अनुभव ये रहा है। मैं उनके परिवार में बैठा हुआ था। वो प्रोफेसर साहब ने मुझे एक बात कही, मुझे बड़ा आनंद भी आया और आश्चर्य भी लगा, ये दोनों बातें हुई। उन्होंने कहा, भाई साहब आप ये बताइए, आप अपने जो विद्यालय हैं शिशु मंदिर विद्या मंदिर, इसके अंदर ये आपके जो शिक्षक हैं, हम विद्या भारती की भाषा में जिसको आचार्य कहते हैं, कि आप क्या करते हैं, बच्चों के साथ कैसा संबंध बना करके रखते हैं। तो मुझे थोड़ी चिंता भी लग रही थी, कोई शिकायत की बात तो नहीं आ रही है। तो मैंने पूछा, भाई साहब क्या मामला है, क्या बात है, कोई शिकायत आई है क्या? कहते नहीं, शिकायत तो नहीं आई है, बहुत आनंद का विषय है, लेकिन मेरे लिए एक चुनौती का विषय भी है। उन्होंने उस घटना का वर्णन किया, उन्होंने बताया कि मेरा पुत्र, यानी उसके बेटे का बेटा, उस प्रोफेसर साहब के बेटे का बेटा, वो शिशु मंदिर में चौथी कक्षा में पढ़ता है। वो चौथी कक्षा में पढ़ने वाले विद्यार्थी ने, उनके कक्षा आचार्य ने, उस विषय के आचार्य ने उनको कुछ होमवर्क दिया होगा। वो अपने घर के अंदर उस प्रश्न को उसने हल किया। अगले दिन उस होमवर्क का कहीं विद्यालय के अंदर जो जिस प्रकार से आंकलन होता है उस मूल्यांकन हुआ, और आचार्य जी के द्वारा और शिक्षक के द्वारा उस होमवर्क की कॉपी में सही के निशान ऐसे लगे, और उन्हीं सही के निशानों के बीच में एक छोटा सा प्रश्न था जो वास्तव में गलत था, जिसका उत्तर गलत था, यानी उसके ऊपर क्रॉस लगना चाहिए था, गलत का निशान लगना चाहिए था। दादाजी विश्वविद्यालय में प्रोफेसर हैं और गणित के प्रोफेसर हैं, एक शिक्षाविद हैं। उन्होंने उस कॉपी को देखा, देखने के बाद में उन्होंने उस बच्चे से कहा कि नहीं नहीं, ये कैसे सही का निशान तुम्हारे आचार्य जी ने लगा दिया, ये तो सवाल गलत है। अब वो जो हमको बता रहे थे और जो मैं आप सबसे शेयर करना चाहता हूं, वो कह रहे थे कि उस बच्चे ने फुल कॉन्फिडेंस के साथ, एक पूर्ण विश्वास के साथ प्रतिकार किया मेरी बात का, और उसने कहा कि नहीं, मेरे आचार्य जी ने सही का निशान लगाया है तो यही सही है, ये बिल्कुल गलत नहीं है। और इस प्रकार से उस विषय को उसी आधार पर उसने स्वीकार किया। बाद में जो प्रतिप्रश्न खड़ा किया कि भी आपके शिक्षक का संबंध, विषय ये अलग है कि वो उस गलत प्रश्न के ऊपर सही का निशान लगा हुआ था, परंतु विषय ये भी एक चिंता करने का है, ये भी एक विचार करने का है कि शिक्षक का और विद्यार्थी के बीच में परस्पर विश्वास का संबंध कैसा है।
उस विश्वास के संबंधों के आधार पर वो अपने बाबा जी की बात, जो कि बड़े विश्वविद्यालय के प्रोफेसर हैं, बड़े विश्वविद्यालय में उसी विषय के विशेषज्ञ हैं, परंतु वो जो सामान्य सा शिक्षक है, जो उस प्राइमरी कक्षा के अंदर पढ़ाता है, वो उसकी बात पर अधिक विश्वास कर रहा है। क्या आज के समय में हम शिक्षक अपने विद्यार्थियों के बीच में उतना विश्वास अर्जित कर पा रहे हैं क्या? एक चिंता करने का विषय, कहीं ना कहीं एक आग्रह करने का विषय है। और मैं ये नहीं कहता कि नहीं कर पा रहे, मैं प्रवास के क्रम में बहुत से शिक्षकों से के साथ में मिलने का, बच्चों के साथ मिलने का, मुझे वार्तालाप करने का मौका मिलता है। ध्यान में आता है कि बड़ी अच्छी मात्रा में हम ये सब काम कर रहे हैं, क्योंकि ये जो विश्वास है ये हमारी बात की क्रेडिबिलिटी बनाता है। हम कहते हैं कि सर्वांगीण विकास में केवल विषय वस्तु का ज्ञान मात्र प्राप्त नहीं है, तो हमारे द्वारा यानी एक शिक्षक के द्वारा जो जो बातें समय समय पर कही जाती हैं उन बातों को वो स्वीकार कैसे करता है। सच बोलो, ये बात हमने कही तो इसको केवल वो सच बोलो इस नाते से परीक्षा के परिणाम में अंक अर्जित करने के लिए केवल लिख देता है या उस सत्यता का जीवन के अंदर अनुसरण भी करता है। ये जो दो अलग अलग चीजें हैं, कथनी और करनी, यानी व्यक्तित्व का विकास। अगर हम सशक्त समाज के निर्माण की स्थापना की बात कर रहे हैं तो वो समाज कैसा होगा? उस शिक्षक की बात को विद्यार्थी केवल सुनता नहीं है, वो गुनता भी है, वो हृदयंगम भी करता है, वो अपने मन में, वो अपने जीवन में उसको उतारने का प्रयास भी करता है और वैसी रचना बनाता है। ये जो दृष्टिकोण है, इसके आधार पर ही वो सशक्त निर्माण, समाज का निर्माण हो सकेगा। ये दृष्टिकोण विकसित कैसे हो, इस नाते से ये आग्रह रहता है कि केवल विषय आचार्य नहीं, विषय शिक्षक नहीं, तो विषय शिक्षक से आगे चल करके विद्यार्थी शिक्षक बनना, उस विद्यार्थी के साथ तादात्म्य, उस विद्यार्थी के साथ विश्वास, उस विद्यार्थी के साथ संबंध, उस विद्यार्थी के साथ परस्पर इस प्रकार की आत्मीयता का वातावरण कि एक शिक्षक के नाते से हम जिस प्रकार के भी संकेत उसको करेंगे, उसके जीवन में उसी प्रकार का परिवर्तन ये स्वीकार करने की मनस्थिति बन सके। मित्रों, एक इसके आगे का विषय भी इसके साथ में जुड़ता है कि केवल विद्यार्थी शिक्षक बनना भी पर्याप्त नहीं है। आज जिस प्रकार के समाज रचना के दायित्व की बात हम करते हैं, उस समाज रचना के दायित्व में समाज शिक्षक बनना पड़ेगा। यानी हम जब शिक्षक बनते हैं तो कुछ डूज और डोंट्स, कहीं ना कहीं कुछ बैरियर्स, कुछ शर्तें, कुछ कंडीशंस ये हमारे जीवन के साथ लगती हैं, हमारी उस दृष्टि को विकसित करती हैं। हमें समाज का शिक्षक बनने की बात जब आएगी तो सहज रूप से समाज एक शिक्षक की दृष्टि को देखता कैसे है, शिक्षक के जीवन के प्रति उसकी धारणा क्या रहती है।
मैं छोटे छोटे दो तीन उदाहरण बताता हूं। समाज में ज्यादातर मात्रा में दो प्रकार के लोग आपको मिलेंगे। एक जो वणिक बुद्धि रखते हैं, वाणिज्य करने वाली मानसिकता रखते हैं, अर्थात व्यापार करने वाली मानसिकता। कहने का तात्पर्य क्या है, उनका जो इनपुट है और उनका जो आउटपुट है वो निश्चित रहता है। कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में उस निश्चितता के वातावरण में फ्लक्चुएशन भी होता है और वो उस प्रकार की क्रियाविधि करते हैं। और स्पष्ट करना हो, सरलीकरण करना हो तो मान लीजिए कोई सामान्य से व्यापारी, उसने एक क्विंटल आलू खरीदा बड़ी मंडी से और वो बाजार में आकर के उस आलू को विक्रय करता है। दस रुपए किलो का आलू खरीदने के बाद उसने उसी समय तय किया कि भाई आज ये आलू मुझे बीस रुपए किलो में विक्रय करना है। लेकिन अगर आज के दिन आलू की डिमांड कम हो गई, हम सब लोग जो इस वाणिज्य के विषय से जुड़े हुए लोग हैं वो जानते हैं कि उसकी, उसका जो मूल्य है वो मूल्य भी कम मिलेगा, बीस रुपए मिलेगा जरूरी नहीं है, पंद्रह रुपए में भी बेचना पड़ सकता है। और उसने जो कालावधि निश्चित की है कि आज दिन भर में मैं एक क्विंटल आलू को विक्रय करूंगा, हो सकता है वो कालावधि भी बढ़ानी पड़े। यानी उस अनिश्चितता की, अनिश्चितता की स्थिति रहती है, कितना लाभ होगा, कितने समय में होगा, दोनों अनिश्चित हैं। एक दूसरे प्रकार समाज के लोगों का है जिसको वेतन भोगी कर्मचारी कहा जाता है। उसका प्राप्त होने वाली जो पूंजी है, प्राप्त होने वाला जो उसके आधार पर जो मिलने वाला जो राशि है वो निश्चित है। एक महीने के अंतराल में मुझे इतना पैसा मिलेगा। सामान्य रूप से दो हजार, तीन हजार, चार हजार रुपए महीने के लेकर के, और चाहे वो दस लाख बीस लाख के पैकेज में काम करने वाला व्यक्ति हो, दोनों की मनस्थिति वही होती है। क्यों? काम भी निर्धारित है, कालखंड भी निर्धारित है और प्राप्त होने वाली राशि भी निर्धारित है। इस पूरे समाज का विश्लेषण करिए, एक शिक्षक के नाते से जरा विश्लेषण करेंगे, ध्यान में आएगा तो आपको दो प्रकार के लोग मिलेंगे। एक जिनकी आय अनिश्चित है लेकिन कहीं ना कहीं समय अनिश्चित है, और परंतु जिसकी आय निश्चित है और समय भी निश्चित है, वेतन भोगी कर्मचारी या वाणिज्यिक परिवेश में काम करने वाले लोग। लेकिन मित्रों, एक तीसरे प्रकार की श्रेणी है, और ऐसा कहा गया कि जिनको पीढ़ियां लगती हैं, एक ही जीवन में वो परिणामकारी होगा ये भी सही कई बार संभव नहीं होता, तो वो पीढ़ियां लगती हैं, उसके बारे में कहा गया वो शिक्षक होता है जो आमूलाग्र यानी समग्र परिवर्तन के लिए काम करता है। अंग्रेजी में जिस, जिसको मिशनरी कहा गया, एक ध्येय निष्ठा को लेकर के, हो सकता है उसके एवज में उसको कोई ना कोई मासिक पारिश्रमिक मिलता होगा, लेकिन वो उस वेतन भोगी कर्मचारी की मानसिकता का नहीं होता। शिक्षक के बारे में कोर्ट ने भी कहा कि इस पर मिनिमम वेजेज वाला विषय, यानी क्योंकि ये कहीं ना कहीं वेतन भोगी कर्मचारी नहीं है, तो क्या है? तो शिक्षक समाज की रचना करने वाला है।
जैसे माँ माता पिता बच्चे को गर्भ से समाज में सृष्टि की रचना करते हैं, परंतु जीवन की रचना करने वाला ये शिक्षक होता है। तो शिक्षक एक इस प्रकार का प्राणी है जो कहीं ना कहीं एक मिशनरी भाव से, एक ध्येयनिष्ठ व्यक्ति के नाते से अपने जीवन की आहुति देता है। धीरे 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 वो विषय से व्यक्ति और व्यक्ति से समाज की शिक्षक बनने की स्थिति में आगे बढ़ता है। एक छोटा सा उदाहरण देता हूं। समाज के काम के दायित्व के साथ मैं जब विद्या भारती के दायित्व के साथ में जुड़ा आज के 20 साल पहले उन्नीस सौ निन्यानवे में, उत्तर प्रदेश में लखनऊ नाम का जो स्थान है, मेरे पास दायित्व आया और हमने आधे उत्तर प्रदेश को एक क्षेत्र की रचना मानी हुई है, तो उस क्षेत्र संगठन मंत्री के नाते से मेरे पास दायित्व आया। मैं कभी किसी समय में और उसके 10 साल पहले वहां जिला प्रचारक, विभाग प्रचारक रहा संघ के दायित्व के कारण से, तो वहां के समाज के बहुत से लोगों के साथ में मेरा सामाजिक कार्यकर्ता के नाते से परिचय था। एक छोटी सी घटना, मैं जो विषय को स्पष्ट करना चाहता हूं कि समाज शिक्षक कैसा होता है, समाज शिक्षक बनता है तो क्या-क्या उसके अपने जीवन में परिवर्तन करने पड़ते हैं, कौन सी कौन सी बातों पर बंधन लगाना पड़ता है। मेरे पास जब ये उन्नीस सौ निन्यानवे में, 99 में ये जो, जो दायित्व आया, तो अपने कार्यालय पर मैं कुछ मित्रों के साथ बैठा हुआ था, गपशप कर रहा था। बहुत वर्षों के बाद फिर से वापस मेरा कार्यक्षेत्र लखनऊ बना था। एक 10-12 वर्षों के बाद वापस लखनऊ केंद्र पर आकर के रहने का अवसर मिला था। तो पुराने बहुत से परिचित मित्र मिलने के लिए, गपशप करने के लिए आए हुए थे। स्वयं शाखाओं में काम करने वाले जो कार्यकर्ता थे, नौजवान कार्यकर्ता, उनमें से भी कई मित्र हमारे वहां बैठे हुए थे। एक लगभग आज के हिसाब से कहेंगे तो 21-22 साल पुरानी बात हो गई। हमारे एक मित्र ने हमसे एक ऐसी आनंद के नाते से कह सकते हैं, मनोविनोद के नाते से कह सकते हैं, उन्होंने कहा कि भाई साहब बहुत दिन हो गया, बहुत दिनों के बाद में आप लखनऊ आए हैं, तो चलिए ऐसा करते हैं, हजरतगंज की चाट खाने चलते हैं। तो चाट खाने जाना कोई बहुत ऐसा गलत काम ऐसा नहीं है। तो उसने जैसे ही आग्रह किया, मुझे भी लगा कि भाई 10-12 वर्षों के बाद वापस लखनऊ आना हुआ है और इस मित्र का आग्रह है तो चलो चलते हैं। हम लोग वहां से हजरतगंज में एक जो बड़ा प्रसिद्ध चाट वाला है उसके पास में चाट खाने के लिए आ गए। अब मैं आप सब मित्रों के साथ में जिस दृष्टि को शेयर करना चाहता हूं वो महत्वपूर्ण है। इसमें हम लोग वहां, हमारे उस कार्यकर्ता ने, उस मित्र ने कहा कि ऐसे ऐसे टिकिया और जो भी कुछ चाट की जो सामग्री रहती है वो बनाने के लिए कही। हम 5 लोग थे।
उस चाट के ठेले वाले ने उन पांच पत्तों के अंदर पांच दोनों में वो अलग अलग प्रकार से जैसे दही और आलू की टिकिया वगैरह वगैरह डाल करके वो बना करके सबके हाथ में दिया। अब यही आपको विचार करने का एक विषय सामने आएगा कि जैसे ही हम लोग ये हाथ में दोना लिए हुए थे और वो जो लकड़ी की चम्मच रहती है उससे जैसे ही एक ऐसे डाल करके मुंह में डालने डालने ही वाले थे कि जहां मेरा लखनऊ में केंद्र बना था विद्या भारती के उस कार्यालय पर, वहीं अध्ययन करने वाले दो तीन बच्चे, क्योंकि मैं छह महीने के लगभग हो गया था मुझे उस दायित्व के साथ जुड़े हुए, तो बच्चों के साथ बातचीत करना, विद्यार्थियों के साथ बातचीत करना, शिक्षकों के साथ बातचीत करना, ये मेरा एक हॉबी भी थी और उस स्वभाव के कारण से मैं बातचीत करता था, तो कई बच्चों से परिचय हो गया था। एक तीसरी चौथी क्लास में पढ़ने वाले दो तीन बच्चे अपने माता पिता के साथ वो वहीं उसी समय उस ठेले पर चाट खाने के लिए आ गए। वो जो तीसरी चौथी कक्षा में पढ़ने वाले जो बच्चे थे, उन्होंने अपने माता पिता से मेरा परिचय कराया कि ये ऐसे ऐसे ये आचार्य जी हैं, ये अभी अभी नए नए आए हैं, ये है वो है। अब आप कल्पना करिए, इस पूरे दृश्य का जरा एक आकलन करिए, एक मस्तिष्क में इसका एक प्रतिबिंब लीजिए, एक विजन करिए, तो बात क्या ध्यान में आएगी। जैसे ही मेरे हाथ में दोना है, मैं उस लकड़ी की चम्मच से उस जो हाथ में चाट है उसको खाने के लिए एक उठाया ही हूं, एक हाथ में वो लकड़ी की चम्मच है, वहां पर उस जिस बहन से यानी उस बच्चे ने अपनी माताजी से जो मेरा परिचय कराया, उस बहन का जो पहला प्रश्न था वही मेरे लिए एक जीवन का मानक बन गया। एक शिक्षक की दृष्टि कैसी होती है, एक मानक स्थापित करता है। उसने पहला ही प्रश्न किया, अरे आचार्य जी आप भी चाट खाते हैं क्या? अब ये जो प्रश्न है मित्रों, ये एक बहुत विचारणीय है। चाट खाना कोई गलत बात है, मैं ऐसा नहीं मानता, परंतु जब हम एक शिक्षक की कल्पना करते हैं, शिक्षक के बारे में एक ऑरा बनाते हैं, शिक्षक के बारे में एक उसके जीवन की एक शिक्षक कैसा होगा, उससे उसके समग्र व्यक्तित्व की जब कल्पना करते हैं, तो ऐसे ठेले पे खड़े होकर के खाने चाट खाने वाला शिक्षक नहीं होगा। आज भी हमारे भारतीय परिवेश में इस प्रकार के शिक्षक के जीवन चरित्र के बारे में अवधारणाएं बनी हुई है। हमें कहीं ना कहीं सोचना पड़ेगा, अगर हम सामाजिक शिक्षक हैं, हम केवल विषय शिक्षक नहीं हैं, हम विषय से आगे हट करके विद्यार्थी शिक्षक बने हैं, विद्यार्थी से आगे और एक कदम आगे जाकर के समाज के शिक्षक बने हैं, तो समाज के प्रति हमारा उत्तरदायित्व क्या है? समाज के बीच में हमारी बात का, हमारी वाणी का, हमारे व्यक्तित्व का, हमारे आचरण का, हमारे द्वारा किए जाने वाली एक छोटी से छोटी क्रियाकलाप का क्या संप्रेषण होने वाला है, क्या प्रतिसाद मिलने वाला है, समाज हमें शिक्षक के नाते से कैसे अंगीकार करेगा।
चाणक्य की चर्चाएं आती हैं कि चाणक्य ने आह्वान किया तो समाज का कितना बड़ा प्रतिसाद उसको मिला और हम उस विदेशी आक्रांता को मुंह तोड़ जवाब दे पाए। तो कुल मिलाकर के चाणक्य केवल विषय शिक्षक नहीं थे, चाणक्य केवल विद्यार्थी शिक्षक भी नहीं थे, चाणक्य समाज शिक्षक थे। इसी नाते से समाज ने उनकी बातों को उस प्रकार से स्वीकार किया और उसके साथ उस प्रकार से जूझने के लिए, उस प्रकार से संघर्ष करने के लिए खड़े हुए। तो मेरा आप सबसे जो आह्वान है, मैं कोई, मैंने प्रारंभ में ही जैसे मैंने कहा कि कोई नई बात बताने के लिए आपके साथ नहीं बैठा, परंतु कुछ बातों का स्मरण करवाना आवश्यक है। आज जिस प्रकार के समाज में हम जी रहे हैं, उस समाज के सामने जो विविध प्रकार के उत्तरदायित्व थे, उन उत्तरदायित्वों को जो समाज का अलग अलग घटक निर्वहन करता था, आज वो सभी उत्तरदायित्व भी कहीं ना कहीं परिस्थितियों के सापेक्षता के आधार पर एक शिक्षक के जिम्मे आ गए हैं। उस शिक्षक को उन सभी बातों को स्वीकार करना ही पड़ेगा। अगर हम चाहते हैं कि हमारा भारत, वो जो एक कल्पना है कि फिर से जगत गुरु उसी प्रकार का, यानी जिसको फॉलो करेंगे, आज इस कोविड 19 को लेकर के बहुत सी परंपराओं को विश्व के लोग फॉलो कर रहे हैं। आज उन सब बातों का भले ही हमारे देश के लोगों को साइंटिफिक वैल्यूज क्या है, किस आधार पर वो चीजें मान्यता है, किस आधार पर वो चीजें विज्ञान सम्मत हैं, इन सब के बारे में कुछ भी नहीं पता होगा, लेकिन विश्व में उन सब लोगों ने इन सब पद्धतियों को स्वीकार किया है। तो आज हमको दोहरी भूमिका का निर्वहन करने की आवश्यकता है। एक, विषय के शिक्षक तज्ञता के नाते से हम विषय का संप्रेषण करेंगे और उस विषय के आधार पर उसकी मेधा बढ़ाएंगे, परंतु जो आईक्यू है वो सफिशिएंट नहीं है। उस आईक्यू के साथ में इमोशनल क्वोशेंट भी चाहिए, भावनात्मक विकास भी चाहिए, स्पिरिचुअल क्वोशेंट भी चाहिए। उस आध्यात्मिक विकास के अंदर भी शिक्षक का इनपुट देना पड़ेगा और उसके आगे चल करके जो एक भारतीय कल्पना है, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्, ये जो एक कल्पना है, उस कल्पना ये केवल कल्पना मात्र नहीं है, ये हमारे जीवन का जो एक आधार स्तंभ रहा है। तो उसके आधार पर जिसको आज की आधुनिक भाषा में एचक्यू कहा गया है, यानी ह्यूमैनिटी क्वोशेंट, उस मानवता की दृष्टि से विचार करने वाला, मानवता के आधार पर समग्रता को लेकर के अपने जीवन के साथ जोड़ करके चलने वाला ऐसा शिक्षक, तो I Q, E Q, S Q और एच क्यू, इन सभी प्रकार के जो क्वोशेंट हैं, उन बौद्धिक की, बौद्धिक की बात आएगी, यानी बुद्धिमत्ता की बात आएगी, भावनात्मक विकास की आएगी, उसके साथ जुड़ा हुआ अध्यात्म आध्यात्मिक विकास की बात आएगी, और कहीं ना कहीं संपूर्ण परमेष्टि यानी संपूर्ण सृष्टि के आधार कहीं ना कहीं विचार करने वाला दायित्व लेकर के हम उस सशक्त समाज का निर्माण करने के लिए चले हुए हैं, उस प्रकार के दायित्व की बात आएगी। ये सभी दायित्व आज प्रकारांतर से शिक्षक के ही खाते में चला आया है।
और हम इस दायित्व से भाग नहीं सकते। हम शिक्षक हैं तो स्वाभाविक बात है कि हमने इसको स्वीकार किया है। भले ही हमने सर्विस के नाम पर या कहीं ना कहीं कोई अपॉइंटमेंट लेटर के नाम पर किसी एक विषय विशेषज्ञ के नाते से या किसी एक विषय शिक्षक के नाते से अपॉइंटमेंट लेटर लिया होगा, परंतु हमारी जो नैतिकता है, हमारी जो जवाबदेही है, हमारी जो समाज के प्रति जवाबदेही है, समाज के प्रति जो हमारा उत्तरदायित्व बनता है, वो केवल विषय शिक्षक का नहीं बनता। उस विषय से आगे बढ़ करके उन विद्यार्थियों के साथ हमारा तादात्म्य, उन विद्यार्थियों को मोटिवेट हम कर सकते हैं क्या? बहुत प्रकार के मेधावी विद्यार्थियों का अभी दो दिन पहले एक घटना हुई, हम सबको उसके बारे में जानकारी है, सोशल मीडिया पर बड़ी चर्चा है। एक बहुत ही मेधावी छात्र जो ऑल इंडिया रैंक में एडमिशन में, इंजीनियरिंग के एडमिशन में सातवीं रैंक जिसकी थी, इसी दिल्ली के अंदर ही जिसने, जहां मेरा केंद्र है आजकल दिल्ली में, यहां पर इंजीनियरिंग कॉलेज में सातवीं रैंक जिसने प्राप्त की थी, आगे चल करके थर्ड ईयर के बाद उसने अपने कार्य की विधा को बदल दिया। हम सब जानते हैं, जिसके नाम की चर्चा, वो जो सिनेमा का एक्टर है, उसकी चर्चा आजकल बहुत चल रही है सोशल मीडिया के ऊपर। तो एक ही बात बार बार आती है, वो डिप्रेस्ड था, वो डिप्रेस्ड था। भाई जो अपनी व्यक्तिगत मेधा में, आईक्यू में ऑल इंडिया लेवल पर सेवंथ रैंक प्राप्त करने वाला, जो इंटेलेक्चुअल फैमिली से बिलोंग करता हो, एक उभरता हुआ सिने स्टार के नाते से जिसकी मान्यता बनी हुई हो, वो कितना डिप्रेस्ड हो सकता है। इसका तात्पर्य क्या है? इसका तात्पर्य है कि उसका जो आध्यात्मिक विकास है, उसके अंतःकरण का जो विकास है, बहिकरण और अंतःकरण आज वो विषय नहीं है, इसलिए उसको केवल स्पर्श मात्र करेंगे। तो ये जो बहिकरण और अंतःकरण, ये जो समग्रता है, ये समग्रता शरीर, मन, प्राण, बुद्धि और आत्मा, व्यष्टि से लेकर परमेष्टि तक की जो परिकल्पना है, पंचकोशात्मक विकास का जो मूल आधार है, इन सभी के आधार पर अगर उसकी दिशा सही होगी तो वो जीवन में आने वाले इस प्रकार के चैलेंजेस को एक्सेप्ट करेगा। विद्या भारती के लक्ष्य में हम लोग कुछ शब्दावली बोलते हैं, जिस प्रतिनिधि हो उसमें विद्या भारती में एक लक्ष्य लिखा हुआ रहता है। हमें ऐसी राष्ट्रीय शिक्षा प्रणाली का विकास करना है जिसके आधार पर एक विशिष्ट प्रकार की पीढ़ी निर्माण होगी। उसके बारे में हम लिखते हैं कि वो भारतीयता से ओतप्रोत होगी। उसके बारे में हम बोलते हैं जीवन में आने वाले चैलेंजेस को एक्सेप्ट वाली होगी। न दैन्यम न पलायनम, नो कंप्रोमाइज नो सरेंडर, अर्थात वो किसी भी प्रकार की चुनौती को एक्सेप्ट कर सके, वो इस प्रकार से डिप्रेस्ड होकर के सुसाइड कर सके, ऐसी स्थिति से उस चैलेंज को विपरीत परिस्थिति में भी एक योद्धा के नाते से, एक सशक्त नागरिक के नाते से, एक कर्मठ व्यक्तित्व के नाते से और एक कर्तव्य परायण व्यक्तित्व के नाते से स्वीकार करेगा।
ये जो मोटिवेशन है, ये जो प्रेरणा है, ये जो इंस्पिरेशन है, ये शिक्षक दे सकता है। क्योंकि आज के समाज में परिवारों की वो कल्पना ही नहीं रह गई है, माता पिता के साथ में उस प्रकार का संबंध ही नहीं आ पाता है कि वो उनकी बातों को वो विद्यार्थी उस ढंग से स्वीकार कर सके, अंगीकार कर सके। आज इस बीमारी के संघर्ष के कालखंड में बड़े विचित्र विचित्र अनुभव आ रहे हैं। मैं प्रतिदिन एक दस बारह पंद्रह परिवारों में फोन करता हूं, माता पिता से बात करता हूं, बच्चों से बात करता हूं, और जो उनमें घर के प्राणी रहते हैं उनसे अलग अलग बात करता हूं। कोशिश करता हूं, यह जानने की प्रयास करता हूं कि उस परिवेश में जब ये लॉकडाउन वन टू थ्री फोर की स्थितियां चल रही थी, अब तो ये पिछले दस बारह दिन से खुल गया है, काफी चीजें नॉर्मलाइज हो रही हैं, परंतु उस बीच में एक लगातार साठ पैंसठ दिन तक क्या चल रहा था, ध्यान में आता था कि बच्चों के साथ माता पिता का जो व्यवहार है, माता पिता के अपने मन का जो व्यवहार है, और एक पारिवारिक कलह का वातावरण बनता जा रहा था। इस प्रकार की एक नेगेटिविटी जिसको हम कहेंगे, बहुत बार फिर चर्चा करते थे कि इनको नहीं को करिकुलम एक्टिविटीज में संप्रेषित कीजिए, इनको शिक्षेतर क्रियाकलापों की तरफ, इनको हॉबीज की तरफ आप संप्रेषित कीजिए। तो जब आप उस प्रकार का चीज की आग्रह करेंगे, केवल पढ़ाई, केवल शिक्षा, केवल अंक ज्ञान, केवल पुस्तकीय आधार पर जीवन रचना, ये पर्याप्त नहीं है। विशेष शिक्षक से आगे बढ़ करके उस विद्यार्थी की वो दृष्टि, वो विद्यार्थी का विजन, वो विद्यार्थी का उस प्रकार का व्यक्तित्व बनाना, बहुत प्रकार के ऐसे चर्चाएं, ऐसे उदाहरण हमारे सामने आते हैं। अभी कभी-कभी कुछ ऐसे अपने सामने आ, वो आते हैं, मैसेज आते हैं। मेरे पास एक मैसेज अभी कल ही एक किसी ने भेजा, तो मैं आपके साथ उसको शेयर करता हूं। इस मोबाइल में उन्होंने एक मैसेज भेजा, आप उस मैसेज को सुनेंगे तो आपको ध्यान में आएगा। इसमें लिखा है, क्या आप जज कर सकते हैं इन तीनों में से सबसे बढ़िया और अच्छा आदमी कौन है? अब कौन से तीन? तो वो मैसेज भेजने वाले हमारे मित्र लिखते हैं, पहला व्यक्ति, उसकी गंदे नेताओं से दोस्ती थी, ज्योतिषियों की बातों में भरोसा करता था, उसकी दो पत्नियां थी, सारे दिन सिगरेट पीता रहता था और दिन में आठ से दस बार शराब पीता था। दूसरे व्यक्ति के बारे में कहा है, दूसरा व्यक्ति, उसे ऑफिस में कई बार धक्के मार के निकाला गया, दोपहर तक वो सोता रहता था, कॉलेज में अफीम खा करके जाता था और रोजाना शाम को विस्की पीता था। एक तीसरे व्यक्ति के बारे में बताया गया है, वह एक संवारा हुआ और पुरस्कृत योद्धा था, शुद्ध शाकाहारी था, उसने कभी बीड़ी सिगरेट भी नहीं पी, शराब का तो कभी नाम ही नहीं लिया, उसकी एक ही पत्नी थी जिसको उसने कभी धोखा नहीं दिया।
अब ये तीन मोटी बातें, ठीक है, ये सामान्य मैसेज है, परंतु हमारे विचार करने का विषय इसमें कहा है। हम अगर इन तीनों के लक्षणों के आधार पर तीनों व्यक्तियों का मूल्यांकन करेंगे तो कोई भी व्यक्ति, सामान्य से सामान्य व्यक्ति भी किसको अच्छा कहेगा? ये जो तीसरे नंबर के व्यक्ति हैं, इनको कहेगा कि ये जीवन में बड़े सफल रहे होंगे, ये जीवन में इन्होंने बड़ा अच्छा काम किया होगा और समाज में इनकी बड़ी प्रतिष्ठा और मान्यता रही होगी। लेकिन आगे इस, ये जो मैसेज भेजने वाले हमारे जो मित्र हैं, ये लिखते हैं कि पहला व्यक्ति जिसके बारे में इतनी नेगेटिविटी बताई गई है उसका नाम था फ्रैंकलिन रूजवेल्ट, जो अमेरिका का बत्तीसवां राष्ट्रपति बना। दूसरा जो ब्रिटिश का प्रधानमंत्री था, ब्रिटेन का, विंस्टन चर्चिल, जो ब्रिटेन का प्रधानमंत्री बना। और तीसरा व्यक्ति हमें जो मालूम है जिसके बारे में कि जिस तानाशाह का आज भी कोई नाम आता है, एडोल्फ हिटलर। अब ये तीन व्यक्तियों के तीन प्रकार के व्यक्तिगत जीवन के चरित्र दिखाई देते हैं, परंतु उस व्यक्तिगत जीवन के अंदर अगर समष्टिगत दृष्टिकोण नहीं डाला हुआ हमने, उसके साथ में सामाजिक उत्तरदायित्व की वो भावनाएं नहीं डाली हुई हैं, उसमें वो संवेदनाएं नहीं डाली हैं, समाज के साथ संबंध कैसा होना चाहिए, ये जो व्यष्टि समष्टि और सृष्टि की रचना का दायित्व उसके साथ में नहीं डाला है, तो एक व्यक्ति जो व्यक्तिगत जीवन में शायद बहुत बड़ा पवित्र इस प्रकार का दिखता होगा, वो समाज की दृष्टि से एक बड़ा सिरदर्द बन सकता है। व्यक्तिगत जीवन में खराब कार्य करने वाला भी सामाजिक दृष्टि से बड़े उत्तरदायित्व वाला बन सकता है। इसमें से यह अर्थ नहीं निकालना कि व्यक्तिगत जीवन पवित्र नहीं होना चाहिए। व्यक्तिगत जीवन पवित्र होना यह आवश्यक है, परंतु व्यक्तिगत जीवन की पवित्रता के साथ हम शिक्षक क्या, उसका सामाजिक जीवन, उसका सृष्टि का जीवन, उसका उत्तरदायित्व, हम सशक्त समाज के निर्माण की जब आप बात कर रहे हैं तो स्वाभाविक बात है समाज के प्रति देखने की दृष्टि कैसी है। किसी आज के इस समय में जबकि इतना दयनीय वातावरण इस कोविड 19 के कारण से बना हुआ है, अखबारों में कुछ ऐसे कष्ट देने वाले समाचार आते हैं, नकली मास्क बेच रहे हैं, नकली कोई सैनिटाइजर बेच रहे हैं और इस प्रकार के गंदे काम करते हुए। अब कल्पना कीजिए, जब इस समय संपूर्ण मानवता इतनी परेशान है, लाखों लोगों की मृत्यु हो रही है और वर्तमान में संपूर्ण विश्व के साइंटिस्ट इसमें लगे हुए हैं, तो भी अभी निकट भविष्य में इसका कोई ठीक समाधान होगा इसकी कोई संभावना नहीं है। परंतु इतने नकारात्मक आधार पर भी आज के समय में उससे कुछ धनार्जन किया जा सकता है और गलत पद्धति से धनार्जन किया जा सकता है।
शिक्षा में तीन शब्दों का प्रयोग होता है, एक है प्रकृति, एक है संस्कृति और एक विकृति। ये जो प्रकृति है ये नेचुरल प्रोसेस है। जैसे मैंने उदाहरण दिया कि बच्चे के छह महीने के बच्चे के हाथ में आपने ऐसे कलम दिया, वो मुंह में डाल लेता है, ये प्रकृति है। उस बालक के अंदर जो स्वाभाविक नेचुरल प्रोसेस है, वो जो एक स्वाभाविक प्राकृतिक जो सोच है, वो उसका प्रतीक है, उसका द्योतक है। परंतु संस्कृति और विकृति, ये जो सोचने की जो दो बातें हैं, जब हम शिक्षक के नाते से विचार करते हैं तो विकृति क्या है? विकृति वो है, ऐसे नकारात्मक परिवेश के अंदर भी कहीं ना कहीं समाज को कष्ट दे करके भी, समाज को किसी न किसी रूप में, चाहे कितना भी समाज को कष्ट हो रहा हो, मुझे कुछ मिलना चाहिए, इस कल्पना के साथ जो क्रियाशील होता है वो विकृति है। कई बार ध्यान में आता है, जब द्यूत क्रिया हुई और दुर्योधन के सामने युधिष्ठिर सब कुछ हार गए, अंत में बारह साल का वनवास और एक साल का अज्ञातवास के लिए चले गए, उसके बाद भी यानी सब प्रकार के साधन, सुख, समृद्धि, इंद्रप्रस्थ का राज्य, ये सब कुछ दुर्योधन ने प्राप्त कर लिया, तो क्या वो संतुष्ट था? अगर धन संपदा ही संतुष्टि का आधार है तो दुर्योधन को संतुष्ट हो जाना चाहिए था, लेकिन क्योंकि विकृति होने के कारण से उसकी संतुष्टि, उसका आनंद, उसका सुख ये अपने संसाधनों में नहीं था, उसका सुख पांडवों के दुख के साथ कोरिलेट करता था, क्योंकि वो विकृत मानसिकता का था। और वहीं जब हम युधिष्ठिर के बारे में विवेचना करते हैं, एक शिक्षक की दृष्टि से विचार करते हैं, तो जब वो गंधर्व उसको पकड़ लेते हैं दुर्योधन को, पूरी कहानी बताने की आवश्यकता नहीं, आपको मालूम ही है, तो उसमें वयम पंचाधिक शतम, इस बात को ध्यान में रख करके अर्जुन को और भीम को दुर्योधन को छुड़वाने के लिए भेजते हैं। यानी सबे सर्वे भवन्तु सुखिनः, ये व्यष्टि से परमेष्टि जो, की जो परिकल्पना है, जब हम एक सशक्त समाज के निर्माण की बात बोलते हैं तो सशक्त समाज का तात्पर्य केवल मैं ही मैं जीवन में जीऊंगा, ये हमारा दृष्टिकोण नहीं है। हम भारतीय हैं, हम भारतीय का दृष्टिकोण है संपूर्ण विश्व ये सुखमय हो, संपूर्ण विश्व ये निरोग हो, संपूर्ण विश्व ये आनंदित हो। ये जो सोच है, मैं विद्या भारती के कार्य के आधार पर विदेशों में भी हमने कुछ अपनी गतिविधियां प्रारंभ की हैं। अभी पिछले साल जब अमेरिका के प्रवास पे गया हुआ था तो वहां अमेरिका में एक हमारे प्रोफेसर साहब से ऐसी चर्चा हो रही थी, उन्होंने एक छोटा सा प्रश्न किया, बड़ा मजेदार सा प्रश्न है, लेकिन अब हम सब शिक्षकों के लिए विचार करने का प्रश्न है। आज के समय में कोई भी एक छोटी से छोटी भी जब कोई रिसर्च की जाती है तो हम उससे अधिकतम धनार्जन कर सकेंगे, इसके लिए पेटेंट करवाने की प्रथा है। उस हमारे प्रोफेसर साहब ने मुझसे प्रश्न किया, भाई साहब ये बताइए, जीरो की खोज तो भारत ने की, अगर ये जीरो को भारत उस समय पेटेंट करवा लेता, आज तो उसके बिना किसी भी प्रकार के विज्ञान की किसी भी प्रकार की कोई एक्टिविटी बिना उस शून्य की, उस दशमलव पद्धति को स्वीकार किए बिना, उसका यूज किए बिना कुछ भी करना संभव ही नहीं है। तो यदि भारत ने जीरो को पेटेंट करवाया होता तो आज कितनी बड़ी मात्रा में रॉयल्टी ले रहे होते हम। लेकिन मित्रों, मेरा जो आपसे जो विचार करने का आग्रह है कि भारतीय दृष्टिकोण ये कभी नहीं रहा है। हमने कहा है कि जो भी कुछ है वो संपूर्ण विश्व का है। हम ज्ञान को सार्वभौमिक मानते हैं। ये ज्ञान किसी व्यक्ति विशेष की किसी व्यक्ति विशेष की पूंजी नहीं है, वो सार्वभौमिक है। और इसी नाते से व्यष्टि से परमेष्टि तक की ये जो कर्मानुगत विकास है, हमने कहा है कि शिक्षक की सीख दृष्टि अगर मिलती है तो वो जो सामान्य सा विद्यार्थी, सामान्य दिखाई देने वाला विद्यार्थी भी नर से नारायण बन सकता है। वो जो नारायण बनना यानी भगवान बनना नहीं, नारायण बनना यानी उतना महान बनना जो विश्व के बारे में विचार करने वाला होगा, वैसे सशक्त समाज उस प्रकार का दृष्टिकोण ध्यान में रख करके हम घड़ने के लिए खड़े हुए हैं। ऐसा एक मेरा आप सबसे आह्वान है। स्वाभाविक बात है, आज हम सब लोग, मैंने जो प्रारंभ में कहा, उस प्रकार के काम में लगे हुए हैं, लेकिन एक परंपरा के कारण से शिक्षक बन करके काम करना एक है, दूसरा समझ के आधार पर काम करना। भगवान कृष्ण जो गीता में कहते हैं कि मुझे भक्त भी प्रिय है, कर्म योगी की योगी भी प्रिय है, ज्ञानी भी प्रिय है, लेकिन ज्ञानी भक्त सर्वाधिक प्रिय है। हम जो क्रियाशीलता कर रहे हैं, अपने विद्यालयों में अध्यापन करने का जो कार्य कर रहे हैं, हम उस विशेष शिक्षक से विद्यार्थी शिक्षक, विद्यार्थी शिक्षक से सामाजिक शिक्षक और संपूर्ण समाज का नेतृत्व करने वाले, उसको मोटिवेट करने वाले, उसको इंस्पायर करने वाले, उस प्रकार की दृष्टि का निर्माण करने वाले, उस प्रकार के दायित्व का निर्वहन करने वाले, उस प्रकार का विचार करके जितना आगे बढ़ेंगे, सहजता है, स्वाभाविक है। मैं कई बार आग्रह किया करता हूं अपने मित्रों के साथ में कि ये जो 21वीं सदी चल रही है, आज इस केवल इस कोविड की महामारी के कारण से ही नहीं, तो प्रकारांतर से पूरा विश्व इन भारतीय मान्यताओं को, भारतीय चिंताओं को, भारतीय दृष्टिकोण को स्वीकार कर रहा है और कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में इस स्वीकारोक्ति की बढ़ोतरी ही होने वाली है। परंतु ऐसी स्थिति में अपने मन में केवल समाधान मान लेना हम उत्तम है इतना मान लेना पर्याप्त नहीं है। एक शिक्षक के नाते से हम उस समाज को उस प्रकार का सशक्त स्वरूप दे सकें, हम आने वाली उस पीढ़ियों के अंदर उस प्रकार का मोटिवेशन, उस प्रकार का इंस्पिरेशन, वैसी प्रेरणाएं, उस प्रकार के तत्व, उस प्रकार का चिंतन, उस प्रकार का विजन देंगे। निश्चित बात है आने वाले 10-20 साल के बाद जिस प्रकार के परिवेश में हमारे भारत का उत्थान होगा, हम पूरे विश्व को विश्व की समस्याओं का समाधान देने वाले, विश्व को नेतृत्व करने वाले, और हम सब शिक्षा के क्षेत्र में जो कहते हैं कि जो हम कृण्वंतो विश्वमार्यम या वसुधैव कुटुंबकम की बात करते हैं, तो केवल हमारा नारा नहीं है, हम वास्तव में उस विश्व को आर्य बनाने के लिए चले हैं, आर्य यानी श्रेष्ठ बनाने के लिए चले हैं। उस श्रेष्ठता के मापन के आधार पर दायित्व शिक्षक का बनता है। आप सभी मित्रों के साथ मैं केवल इतना ही विचार शेयर करना चाहता हूं, हम उस दायित्व को समझें, उसके आधार पर अपने क्रियाकलापों को निर्धारित करें, तो निश्चित बात है आने वाले समय में, आने वाली शताब्दी में हमारा ही इस प्रकार का जो भाव है, हमारे ही इस प्रकार की जो परंपराएं हैं, हमारा जो ज्ञान है, हमारा जो वैशिष्ट्य है, हमारा जो एक लंबे कालखंड तक के चला आ रहा जो अनुभव है, वो अनुभव विश्व का नेतृत्व प्रदान कर सकेगा और संपूर्ण विश्व को उस प्रकार के एक सशक्त समाज में परिवर्तित कर सकेगा। आप सब लोग उस परिवर्तन के वाहक बने। मां शारदा जो ज्ञानदायिनी है, वो हम सबको उस प्रकार की बुद्धि प्रदान करें। भारत माता हम सबको वैसी प्रेरणा प्राप्त प्रदान करें और हम उन सब प्रेरणाओं को प्राप्त करते हुए हम समाज के नेतृत्व के आधार बन सकें, ऐसा आह्वान करते हुए मैं अपनी बात पूर्ण करता हूं। जय भारत, वंदे मातरम।